सत साहिब जी।
की तथा जीवन धन्य बनाया।
संत रामपाल पुस्तक
महाकष्ट मोल लेते हैं। एक व्यक्ति दीक्षा लेने के बाद बताया कि मेरे साले ने लड़की का रिश्ता करना था।
लिखी पुस्तक धरती
लगभग दस लाख के सोने गोल्ड के आभूषण बनवाए, कीमती सामान, कपड़े, फ्रिज, एसी, मोटरसाइकिल, सिलाई की मशीन आदि लाकर रखे, जो कानून से बचने के लिए लड़के वालों के घर विवाह से एक महीना पहले देकर आने थे, क्योंकि विवाह के समय नहीं दे ले सकते, कानूनी गलत है।
सत आनंद महाराज की जय। का मान नहीं है। परमात्मा की कृपा पात्र
जिस दिन भेजने थे उसी रात्रि में दस बारह व्यक्ति आए।
भागी होंगे।
फोर व्हीलर ले रखा था, सारा सामान लाद ले गए।
उनके नीचे संत राम
घर वालों ने सोचा कि हाथ मंगत राम साले का नाम सामान लेकर जा रहा है।
धर्म नहीं कोई आप
सब सोते रहे। सुबह मंगतराम उठा तो घर खाली था।
लिखी पुस्तक
पता चला तो पेट पकड़कर बैठ गया।
पेज नंबर दो।
भेद भी नहीं लगा।
रामपाल
घर गांव से बाहर की ओर था।
बरवाला
गांव का अंतिम घर था।
मुद्रा प्रिंटर
तर्ज लिया, इतना ही सामान फिर लाया, हाथों आगे पहुंचाया।
तीन। एरिया
ये गलत रीति रिवाज के कारण महाकष्ट मोल ले रखा है।
तथा
ऐसी ऐसी अनेकों घटना होती हैं।
तो
ये दुख सब पुराने रीति रिवाजों, परंपराओं की देन है जो हमने स्वयं लाद रखा है।
भारत। राज द्वारा लिखी पुस्तक
हम संत रामपाल के अनुयायी इसको नहीं लादते।
हे मानव
बेटी का विश्वास परमात्मा पर दृढ़ करते हैं, जो सत्य भी है।
पुरुष का जन्म
हमारी बेटियों तथा बेटों में परमात्मा के संविधान की पूर्ण रूप से समझ है।
पापों तथा पुण्य
संत गरीबदास जी गांव छुड़ानी, जिला झज्जर वाले ने कहा है, तुमने उस दरगाह का महल नहीं देखा, धर्मराय के तिल तिल का लेखा।
को सब जानते हैं। है सुख प्रतीक
अर्थात संत गरीबदास जी ने कहा है कि आपने धर्मराय परमात्मा का न्यायाधीश का महल न्यायालय नहीं देखा, जहां पर एक एक तिल यानी दाने दाने, पैसे पैसे का लेखा अकाउंट होता है।
बना है। आवश्यक रीति रिवाजों
एक कथा जो सब शंकाओं का समाधान कर देती है, कृपया पढ़ें ये कहानी।
होकर जो प्रारब्ध में नहीं
एक लेवा एक देवा दूत, कोई किसी का पिता न पूत।
अनुयायियों के
एक किसान के घर एक पुत्र उत्पन्न हुआ। पुत्र आठ वर्ष का हुआ तो पत्नी की मृत्यु हो गई।
बच्चों का संस्कार
किसान के पास सोलह एकड़ जमीन थी।
संस्कार
कुछ वर्ष पश्चात किसान ने दूसरी शादी की।
बाद में निर्धारित
उस पत्नी से भी एक पुत्र उत्पन्न हुआ।
समाज में रीति
कुछ वर्ष पश्चात उस पत्नी की भी मृत्यु हो गई।
नंबर
किसान का प्रथम पत्नी वाला पुत्र सोलह वर्ष का हुआ।
के साथ भी विवाह करना
उसका विवाह कर दिया। किसान की भी मृत्यु हो गई।
ही लगा तो
छोटा लड़का दस माइनस बारह वर्ष की आयु में रोगी हो गया।
आपका
कुछ दिन उपचार कराया, फिर बड़े भाई मौसी का बेटा ने तथा उसकी पत्नी ने विचार किया कि उपचार पर क्यों खर्च किया, यदि मर गया तो इसके हिस्से के आठ एकड़ जमीन अपने पास रह जाएगी।
के मानने वाले किया था प्रमाण
यह विचार करके पड़ोस के गांव से जो वैद्य उपचार के लिए आता था, उससे कहा कि इस लड़के को औषधि में विष मिलाकर दे दो, हम आपको धन दे देंगे।
चार और दुर्गा जी ने वचन
पाँच सौ रुपये के लालच में वैद्य ने उस लड़के को औषधि में विष खिलाकर मार दिया।
लक्ष्मी।
गांव वालों को बताया गया कि रोग के कारण मृत्यु हो गई।
ब्रह्मा जी को बुलाया लड़की का नाम
किसी को शंका नहीं हुई। बच्चे की मृत्यु रोग के कारण हुई मान ली।
अपना घर
आप सुन रहे हैं sant rampalji maharaj द्वारा लिखी पुस्तक धरती उपर स्वर्ग का पेज नंबर तेईस।
चले गए। विवाह
उस मौसी के बेटे की मृत्यु के एक वर्ष पश्चात बड़े भाई को पुत्र प्राप्त हुआ।
लड़की का नाम लक्ष्मी रख जाओ
खुशी का ठिकाना नहीं रहा। बच्चे के जन्म की खुशी में जीवनवार लंगर किया।
लोक में
पूरे गांव में मिठाई बांटी गई। उसके पश्चात कोई संतान नहीं हुई।
था कहाँ
इकलौते पुत्र को प्रेम से पाला।
है इसे में रख
अच्छा घी दूध दही खिला पिलाकर हष्ट पुष्ट कर दिया।
को प्रणाम
सोलह वर्ष की आयु में विवाह कर दिया।
हुआ।
उस समय बाल विवाह को गर्व की बात माना जाता था।
ना कड़ाई
वह लड़का रोगी हो गया। वैद्य पर वैद्य बुलाए, मनिगे से मनिगे औषधि खिलाए, परंतु व्यर्थ रहा।
रहे आज है ये बताने
उस समय एक महीने में एक एक हजार की औषधि खिलाई गई।
विष्णु जी तथा
हीरा तथा मोती भस्म भी औषधि में मिलाकर लड़के को खिलाया गया, जिस कारण से आठ एकड़ जमीन भी बेचनी पड़ी, परंतु रोग घटने की बजाय बढ़ता ही चला गया और अंतिम दिन आ गया। लड़के का पिता चिंतित अवस्था में पुत्र के पास बैठा था। उसी समय लड़का बोला, भाई साहब एक काम कर। पिता ने कहा कि बेटा मैं तेरा पिता हूँ। लड़का बोला कि मैं तेरा वह भाई हूँ जिसको आपने विष देकर मरवाया था। मैं ही अपना बदला लेने आपके पुत्र रूप में जन्मा हूँ। उस लड़के की माताजी भी वहीं विराजमान थी। लड़का बोला कि आठ एकड़ जमीन मेरे हिस्से की थी, वह मैंने वसूल कर ली है।
ऊपर भक्त भक्त मती
अब केवल कफन तथा लकड़ियों का हिसाब शेष है, उसकी तैयारी करो।
की कृपा
ये बात सुनकर पिता उर्फ भाई का मुख फटा का फटा रह गया।
की झूठी शान के
अपने किए पर दोनों पति पत्नी ने पश्चाताप किया।
दास
परमात्मा का विधान अटल है।
धर्म हमारा
बड़े भाई ने पुत्र रूप में जन्मे छोटे भाई से प्रश्न किया कि हमने लालच में आकर जो पाप किया, हमें तो परमात्मा ने फल दे दिया।
महाराज स्वर्ग का
आकर जो पाप किया, हमें तो परमात्मा ने फल दे दिया।
बालक satlokashram
जिस उद्देश्य के लिए आपकी जान ली थी, वह आठ एकड़ जमीन गई तथा अन्य संतान है नहीं।
बवाना
ये शेष जमीन कोई और ही लेगा।
प्रकाशित
हमारा तो नाश हुआ सो हुआ, ये तो होना ही चाहिए था।
तथा satlokashram जिला
परमात्मा ने न्याय किया, परंतु जो लड़की आपकी पत्नी रूप में आई है, इसने कौन सा अपराध किया है, जिस कारण से यह सती प्रथा के तहत आपके साथ जिंदा जलाई जाएगी।
रहे हैं। द्वारा लिखी पुस्तक वचन बनेगा धरती
इसके साथ भगवान ने अन्याय किया है।
का जन्म
छोटा भाई उर्फ पुत्र बोला कि मेरी मृत्यु के दो वर्ष पश्चात वह वैद्य मर गया था जिसने मुझे पाँच सौ रुपये के लालच में विष देकर मारा था।
कहा जाता है। इस बात
ये पत्नी वही वैद्य डॉक्टर वाली आत्मा है, इसको वह फल मिलेगा, जिंदा जलाई जाएगी।
दुख होता तथा दुख
उस समय सती प्रथा जोरों पर थी।
है कि आपका
पति की मृत्यु के पश्चात पत्नी को जिंदा उसी चिता में जलाया जाता था। प्रिय पाठकों, विचार करो, परमात्मा की दृष्टि से कुछ नहीं छुपा है।
पर रिवाजों लाज के आदि
जैसा करेगा वैसा भरना पड़ेगा। प्रत्येक परिवार इसी प्रकार संस्कार के कारण एक दूसरे से जुड़ा है।
Sant
कोई पूर्व जन्म का कर्ज उतारने के लिए जन्मा है, कोई पूर्व जन्म का कर्ज लेने के लिए जन्मा है।
है। बच्चे परमात्मा ने बना रखा वर्ष दो बच्चे
अनेकों उदाहरण। एक, पिता ने लड़के को पढ़ाया, शादी से दो दिन पहले दुर्घटनाग्रस्त होकर मर गया।
है। इस कार्य
वह अपना कर्ज पिता से लेने आया था।
रखी है, वह इस प्रकार है।
दो, बेटा जवान हुआ, कार्य करके निर्वाह करने लगा।
नंबर नंबर दो गाँव डीजे आदि विवाह करना तीन का तड़का नहीं लगे
पिता रोगी हो गया, लाखों रुपए लगे, व्यर्थ रहे, मर गया। ये पिता पिछले जन्म का कर्ज लेने आया था, कुछ देने आया था।
निर्धारित
तीन, लड़की का विवाह किया, दो वर्ष पश्चात लड़की मर गई।
विशेष बताना जी श्री
बहुत दहेज दिया था। वह दामाद पूर्व जन्म के ऋण के बदले में लड़की भी ले गया और धन भी।
ने अपने तीनों पुत्रों
वर्तमान में जो किसी के साथ धोखा करके धन हड़प लेते हैं, वह धन अगले जन्म में दामाद बनकर वसूलेगा।
भगवान में लिखा है कि
परमात्मा का अटल विधान है।
दुर्गा जी
बुद्धिमान को संकेत। आप सुन रहे हैं sant rampalji maharaj द्वारा लिखी पुस्तक धरती उपर स्वर्ग का पेज नंबर चौबीस ही पर्याप्त है।
महालक्ष्मी नंबर पार्वती जी
उपरोक्त केवल कथा नहीं है, ये हकीकत है।
जी को बुलाया
कोई यह कहता है कि यह तो डराने के लिए कथा बनाई, किसने देखा है क्या होगा।
अपनी पत्नी रूप में श्री ब्रह्मा
जैसे चोर को भद्र पुरुष समझाते हैं कि भाई चोरी मत किया कर, जब पकड़ा जाएगा तो पहले तो जनता पिटाई करेगी, फिर पुलिस पीटेगी और जेल में भी कष्ट उठाना पड़ेगा।
किया और घर श्री विष्णु लक्ष्मी है, इसे अपनी
यदि कोई कहे कि यह तो चोर को डराने के लिए कहा है, किसने देखा है कि आगे क्या होता है।
नाम करके विष्णु लोक
विचार करे कि चोर को सच्चाई से अवगत करवाकर डराया है और सच्चाई भी है।
है, इसे अपनी
यदि चोर सच्चाई से डरकर चोरी करना त्याग देगा तो उसकी भलाई है।
लोक में चले गए विवाह
यदि कहेगा कि किसने देखा है आगे क्या होता है, देखा जाएगा, उसके साथ वह सब गुजरेगी जो पहले बताई गई थी।
चार के ना भाई चढ़ाई ना दहेज दिया
इसी प्रकार जो उपरोक्त कथा को केवल समझाने डराने के लिए ही मानेगा तो उसका दुर्भाग्य होगा।
जानते हैं क्या हम
इसको इतनी ही सत्य समझना जैसे चोर को सतर्क किया है।
से भी आज बनाकर बोल
लेखक ने ये कथा सन उन्नीस सौ अठहत्तर में एक पशुओं के डॉक्टर से सुनी थी जो किसान के दो पुत्रों वाली कथा ऊपर बताई है। यह इस कथा को अपने पास बैठने वाले को अवश्य सुनाता था, परंतु अमल कतई नहीं करता था। दस रुपए की दवाई देकर चार डिस्टिल्ड वाटर के इंजेक्शन लगाकर दो सौ माइनस तीन सौ रुपये वसूलता था। फिर शाम को मिलता तो अपने कारनामे भी बताता था कि यदि कम रुपए लूंगा तो भैंस वाला ये समझेगा कि अच्छी दवाई नहीं दी।
समाज के लिए वरदान
भैंस को स्वस्थ तो दस रुपए की दवाई से ही हो जाना था।
धरती
विचार करें कि ऐसे व्यक्तियों की कथनी और करनी में अंतर है तो उनके द्वारा सुनाए इन कथाओं का अन्य पर कैसे प्रभाव होगा।
जो नहीं पड़ेगा मेगे वो
गरीब करनी तज कथनी कथे अज्ञानी दिन रात कुत्ते जीव बहुत फिरे सुनी सुनाई बात।
संत गरीबदास जी ने कहा है कि जो ज्ञान की बातों के अनुसार क्रिया नहीं करते, जो अन्य को सुनते हैं, वे अज्ञानी व्यर्थ में कुत्ते की तरफ सुनी सुनाई बातें बकते रहते हैं।
पुस्तक धरती ऊपर
ये बातें कहन सुनन की नहीं है, कर पाड़ने की है, यानी इन पर अमल करना चाहिए।
दो आश्रम बरवाला
परमात्मा के विधान को समझकर निर्मल जीवन यापन करें।
सेवन
जीवन की राह को कांटों रहित बनाएं।
इंडस्ट्रियल एरिया
परंपराओं का भार कम करो, बोझा लाद कर सफर तय नहीं किया जा सकता।
संगत
satsang से घर की कलह समाप्त होती है।
हिसार
एक माए अपनी पुत्रवधू पर बात बात पर क्रोध करती थी।
महाराज
छोटी छोटी गलतियों को बड़ा चढ़ाकर अपने पुत्र से कहती, पुत्र अपनी पत्नी को धमकाता।
वचन बनेगा।
इस प्रकार घर नरक बना हुआ था।
पुरुष का जन्म
पुत्रवधू अपनी सासू माँ से कभी कभी कहती थी कि आप satsang जाया करो, अपनी पड़ोसन भी जाती है।
हो जानी पापों
सासू माँ बोली कि satsang में तो आई गई यानी बदचलन स्त्रियां जाती हैं, जिनका संसार में सम्मान नहीं होता, जो अच्छे कुल की नहीं है।
से ही दुख होता घर में सुख है घर
हम खानदानी हैं, हमारा क्या काम satsang में।
कहते हैं
ऐसे पुत्रवधू ने कई बार कोशिश की, परंतु माए मानने को तैयार नहीं होती।
तो हमने अपने
एक दिन गांव की स्त्री किसी कार्यवश उनके घर आई तो सास अपनी पुत्रवधू को गालियों दे रही थी, धमका रही थी कि आने दे तेरे खसम को, आज तेरी खाल उतरवाऊंगी।
रखा है जो प्रारब्ध में नहीं होता। एवं को स्वर्ग बनाना
बात क्या थी कि गिलास में चाय रखी थी जो सास के लिए डालकर पुत्रवधू बच्चे को लेने अंदर चली।
होता है उसी
आप सुन रहे हैं sant rampalji maharaj द्वारा लिखी पुस्तक धरती उपर स्वर्ग का पेज नंबर 25।
समाज में रीति रिवाज
गई थी जो सोया था, जागने पर से रहा था।
है। दहेज
उस बच्चे को उठाकर लाने में एक मिनट भी नहीं लगी थी कि इसी बीच में कुत्ता आया और चाय के गिलास में जीभ मारने लगा।
किरकिरा शराब
गिलास गिर गया, चाय पृथ्वी पर बिखर गई।
आपको
सासू मियाँ आंगन में उस गिलास से मात्र 20 फुट की दूरी पर चारपाई पर बैठी थी, हट्टी किट्टी थी।
शिव जी एवं माता
खेतों में सैर करके आती थी, परंतु काम के हाथ नहीं लगाती थी।
क्या तीनों पुत्रों का विवाह
इसी बात पर कलह कर रही थी। गांव के दूसरे मोहल्ले से आई माई satsang में जाती थी।
अध्याय चार और पाँच
सब बात सुनकर उसने भतेरी, उस सास का नाम भतेरी था, से कहा कि आप satsang में चला करो।
नंबर एक
उसका वही उत्तर था। उस satsang वाली भक्तमती ने बहुत देर satsang में सुनी बातें बताई, परंतु भतेरी मानने को तैयार नहीं थी।
ब्रह्मा जी को बुलाया
भतेरी की दूसरी बहन उसी गांव में दूसरे मोहल्ले में विवाह रखी थी, जिस पाने की वह satsang वाली माई जानकी थी।
जाओ
भतेरी की बहन का नाम दयाकोर था।
वह ब्रह्मलोक में अपने
जानकी ने जाकर दयाकोर से बताया कि तेरी बहन भतेरी ने तो घर का नरक बना रखा है, बिना बात की लड़ाई करती है।
इस लड़की का नाम में रख
मैं कल किसी कामवश गई थी, एक चाय का गिलास कुत्ते ने गिरा दिया, उसी का महाभारत बना रखा था।
जी को प्रणाम संपन्न शिव जी
दयाकार भी जानकी के कहने से satsang सुनने गई थी और दीक्षा ले ली थी।
रूप में रख जाओ
जानकी ने कहा कि उसको जैसे तैसे एक बार satsang में ले चल, जब तक संतों के विचार सुनने को नहीं मिलते तो व्यक्ति व्यर्थ की टेंशन, चिंता स्वयं रखता है तथा घर के सदस्यों को भी चिंता में रखता है।
दहेज
दया कौर अगले दिन अपनी बहन के घर गई।
होता है ये
किसी बहाने भतेरी को अपने घर ले गई।
जानते हैं
वहां से कई अन्य औरतें satsang में जाने के लिए जानकी के घर के आगे खड़ी थी।
बनाकर बोझ लाद ली।
वे दया कौर को satsang में चलने के लिए कहने उसके घर गई। वहां उसकी बहन भतेरी को देखकर उसे भी कह सुनकर साथ ले गई। भतेरी ने जीवन में प्रथम बार satsang सुना। आश्रम में कैसे स्त्री पुरुष रहते हैं, सब आंखों देखा तो अच्छा लगा। जैसा अनाप शनाप सुना करती थी वैसा आश्रम में कहीं देखने को नहीं मिला। satsang में बताया गया कि कई व्यक्ति अपनी बहन, बेटियों, बहुओं तथा अन्य स्त्रियों को satsang नहीं भेजते और न स्वयं जाते हैं।
स्वामी राम वरदान से कम नहीं है।
वे कहते हैं कि हमारे satsang में जाने से घर की इज्जत का नाश हो जाएगा, हमारी बहू बेटियां बदनाम हो जाएंगी।
जो जगत तथा पढ़ेंगे सुने
उनको विचार करना चाहिए कि satsang में न आने से परमात्मा के विधान का ज्ञान नहीं होता कि भक्ति न करने वाले स्त्री पुरुष अगले जीवन में महान कष्ट भोगते हैं।
संत रामपाल
ओम सूक्ष्मवेद में बताया है कि जो मनुष्य शरीर प्राप्त करके भक्ति नहीं करते उनको क्या हानि होती है।
नहीं आप सुन रहे हैं रामपाल लिखी स्वर्ग का।
कबीर, हरि के नाम बिना नारी कुतिया होए, गली गली नौकत फिर टूक न डाले कोय।
नंबर दो संत रामपाल
संत गरीबदास जी की वाणी से बीबी पर्दे रहे थी।
बरवाला हरियाणा।
ड्योढ़ी लगती बाहर अब गात उघाड़े फिरती है, बन कुतिया बाजार।
तीन से बवाना इंडस्ट्रियल
वे पर्दे की सुंदरी, सुनो संदेशा मोर गात उघाड़े फिरती है, करे सरायों शोर।
satlokashram
नक बेसर नक पर बनी पहरे थी हार हमेल, सुंदरी से कुतिया बनी, सुन साहेब प्रभु के खेल।
हरियाणा भारत। रहे हैं महाराज द्वारा लिखी पुस्तक पर स्वर्ग का
भावार्थ, मनुष्य जीवन प्राप्त प्राणी यदि भक्ति नहीं करता है तो वह मृत्यु के उपरांत पशु पक्षियों आदि आदि की योनियां प्राप्त करता है।
आत्माओं
परमात्मा के नाम जाप बिना स्त्री अगले जन्म में कुतिया का जीवन प्राप्त करती है।
पर आधारित होता है।
फिर निर्वस्त्र होकर नंगे शरीर गलियों में भटकती। आप सुन रहे हैं sant rampalji maharaj द्वारा लिखी पुस्तक धरती ऊपर स्वर्ग का पेज नंबर 26।
जिस घर में कहते हैं जहाँ
रहती है, भूख से बेहाल होती है, उसको कोई रोटी का टुकड़ा भी नहीं डालता।
नर्क बना है।
जिस समय वह आत्मा स्त्री रूप में किसी राजा, राणा तथा उच्च अधिकारी की बीवी पत्नी थी, वे उसके पूर्व जन्मों के पुण्यों का फल था जो कभी किसी जन्म में भक्ति धर्म आदि किया था।
हूँ रिवाजों के कारण हमारा
वह सर्व भक्ति तथा पुण्य स्त्री रूप में प्राप्त कर लिए।
स्वर्ग बना
वह आत्मा उच्च घरानों की बहु बेटियां थीं।
का कारण है।
तब पदों में रहती थी, काजू किशमिश डालकर हलवा तथा खीर खाती थी, उनका झूठा छोड़ा हुआ नौकरानियां खाती थी।
कार परमात्मा बच्चों का होता है। इस कारण
उनको satsang में नहीं जाने दिया जाता था क्योंकि वे उच्च घरानों की बहुएं तथा बेटियों थी, घर से बाहर जाने से बेइज्जती मानती थी।
दहेज देना बाजे के साथ डीजे आदि
बड़े घरों की इज्जत इसी में मानी जाती थी कि बहू बेटियां का पदों में घर में रहना उचित है।
आना पूर्व
इन कारणों से वह पुण्यात्मा satsang विचार न सुनने के कारण भक्ति से वंचित रह जाती थी।
ब्रह्मा जी श्री विष्णु
उस मानव शरीर में वह स्त्री गले में नौ नौ लाख रुपए के हमेल हार पहनती थी, नाक में सोने की नाक पहनती थी, उसी हार सिंगार में अपना जीवन धन्य मानती थी।
कि माता का विवाह प्रमाण श्री
भक्ति न करने से वे अब कुतिया का जीवन प्राप्त करके नंगे शरीर गलियों में एक एक टुकड़े के लिए तरस रही होती हैं।
लड़की उत्पन्न की।
शहर में पहले सराय धर्मशाला होती थी।
सरस्वती
यात्री रात्रि में उनमें रुकते थे, सुबह भोजन खाकर प्रस्थान करते थे।
महालक्ष्मी काली गौरी
वह पर्दे में रहने वाली सुंदर स्त्री कुतिया बनकर धर्मशाला में रुके यात्री का डाला टुकड़ा खाने के लिए सराय धर्मशाला में भांगती है।
एवं श्री सावित्री
रोटी का टुकड़ा धरती पर डाला जाता है, उसके साथ कुछ रेत मिट्टी भी चिपक जाती है।
लोक में अपने
वह सुंदरी जो काजू किशमिश युक्त हलवा खीर खाती थी, भक्ति नहीं करती थी, उस रेत मिट्टी युक्त टुकड़े को खा रही है।
लड़की के अपनी दोनों माता जी को
यदि मनुष्य शरीर रहते रहते पूरे संत से नाम लेकर भक्ति कर लेती तो ये दिन नहीं देखने पड़ते।
बुलाया तथा कहा, बेटा, लड़की का हुआ है में रख जाओ
कबीर, हरि के नाम बिन राजा राम होए, मिट्टी लदे कुम्हार के घास न नीरे कोय।
प्रणाम किया
भगवान की भक्ति न करने से राजा गधे का शरीर प्राप्त करता है।
ना बाराती थे ना
कुम्हार के घर पर मिट्टी होता है, घास स्वयं जंगल में खाकर आता है।
बनाई ना दहेज दिया ना लिया समाज विवाह
फिर पीछे तू पशुआ केज बीज बैल बनाया, चार पहर जंगल में डोले तो नहीं उधर भराया।
क्या हम ब्रह्मा जी
सिर पर सींग दिए मन बारे धूम से मच्छर उड़ाया, कांध जुआ जोते कुआ कोदों का भूस खाया। भावार्थ, गधे का शरीर पूरा करके वह प्राणी बैल की योनि प्राप्त करता है। मानव शरीर में जीव को कितनी सुविधाएं प्राप्त थी। भूख लगते ही खाना खाओ, दूध पियो, चाय पियो, प्यास लगे तो पानी पी लो। भक्ति न करने से वही प्राणी बैल बनकर सुबह से शाम तक चार पहर अर्थात बारह घंटे तक जंगल में फिरता है, हल में जोता जाता है।
गुरु स्वामी राम
दिन में केवल दो बार आहार बैल को खिलाया जाता है, दोपहर बारह बजे तथा रात्रि में। परंतु बैल को बीच में भूख लगी है और चारों ओर चारा भी पड़ा होता है, लेकिन खा नहीं सकता।
जो भक्तमती इस पवित्र
हाली उसको घास नहीं खाने देता।
परमात्मा
पानी भी समय पर दिन में दो या तीन बार पिलाया जाता है।
लेगे वह पाप के
सिर पर सींग तथा एक दुम पूंछ लगे होंगे।
नीचे दब
जब मानव शरीर में था तब वह जीव कूलर, पंखे तथा ए सी कमरों में रहता था।
संत राम जाती है मानव हमारे
अब एक दुम है, इसको चाहे कूलर की जगह चाहे पंखे की जगह प्रयोग करो, उसी से मच्छर उड़ाता है।
द्वारा लिखी पुस्तक धरती ऊपर नंबर दो
satsang में ये भी बताया गया कि घर में कलह का कारण परमात्मा के विधान को न समझकर संसार के भाव में चलना है।
वन हंड्रेड सेवेंटी।
घर का कोई सदस्य घर में हानि नहीं करना चाहता।